आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में जो है हमसे पूछा गया है following are the features of genetic code. Genetic code के कुछ फीचर्स दे रखे हैं, तो what does each indicate, तो हर कोई क्या इन, क्या इंडिकेट करता है वो हमें बताना है। तो देखिए stop codon, जो stop codons होते हैं वो कौन से होते हैं? Stop codon U A A, U A A, U A G and U G A. तो यू जी ए ये तीनों क्या होते हैं? ये stop codon होते हैं। और तो ये क्या इंडिकेट करते हैं? ये इंडिकेट करते हैं कि जब भी कभी हमारे आर एन ए में आ जाएंगे तो ये क्या करेंगे, ये हमारे किसी भी एमिनो एसिड के लिए कोड नहीं करेंगे और ये इंडिकेट करेंगे कि जो हमारी अब जो ट्रांसलेशन की जो प्रोसेस है, जो हमारी ट्रांसलेशन की प्रोसेस है वो क्या हो जाएगी, वो टर्मिनेट हो जाएगी। अब हमारा जो एमिनो एसिड सिंथेसिस, जो पॉलीपेप्टाइड सिंथेसिस है वो पूरी हो चुकी है। अब आते हैं हम किस पे, Unambiguous codon पे। तो देखिए Unambiguous codon का मतलब क्या होता है? Unambiguous codon का मतलब ये होता है कि जो हमारा एक कोडोन है, जैसे ए यू जी है, वो हमेशा किसके लिए हमारा को, कोड करेगा, वो सिर्फ हमेशा मेथियोनिन के लिए ही कोड करेगा। या यू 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 है वो हमेशा हमारा फिनाइल एलानिन के लिए ही यूज जो है कोड करेगा। ओके, फिर आता है हमारा Degenerate codon. Degenerate codon का मतलब क्या होता है कि जैसे हमारा फिनाइल एलानिन है, ओके, फिनाइल एलानिन है, या फिर हम मान लेते हैं जो हमारे पास वैलिन है, तो जो वैलिन है, वैलिन जो है वो बहुत सारे हमारे एमिन जो कोडोन्स है उससे वो कोड हो सकता है, जैसे G U U, G U C, okay, G U A, okay, ये सब क्या है, ये कोड करते हैं वैलिन के लिए। ओके, तो बट Unambiguous का मतलब क्या है कि जैसे जी यू यू है वो हमेशा वैलिन के लिए ही कोड करेगा, जी you see जो है वो हमेशा वैलिन के लिए ही कोड करेगा, जी यू ए है वो हमेशा वैलिन के लिए ही कोड करेगा। ये तो हुई Unambiguous बात। अब जो Degenerate codon है उसका मतलब क्या है कि जब कोई एक एमिनो एसिड हमारा मोर देन वन कोडोन से कोड होता हो, ओके, तो ये Degenerate codon हो गया। अब आते हैं हम Universal codon. ओके, तो देखिए जैसे ए यू जी है वो हमेशा मेथियोनिन के लिए ही कोड करेगा। ओके, वो हमेशा किसके लिए कोड करेगा, मेथियोनिन के लिए कोड करेगा। रेदर वो चाहे हमारा बैक्टीरिया हो या फिर हमारा क्या ह्यूमंस हो, वो हर किसी में ए यू जी किसके लिए कोड करेगा, हमारा मेथियोनिन के लिए ही कोड करेगा। तो ये हमने जो जेनेटिक कोड के फीचर है वो आपसे डिस्कस करें। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।